वहीं भोपाल से अगली खबर है, जहां सांसद साध्वी Pragya Singh Thakur ने अकाशा एयर के ड्यूटी मैनेजर पर गंभीर आरोप लगाते हुए देर रात केंद्रीय मंत्री jyotiraditya scindia को Tweet किया। Tweet में उन्होंने आकाशा एयर के ड्यूटी मैनेजर इमरान और उसके साथियों पर षड्यंत्र कर बड़ी हानि पहुंचाने के प्रयास का आरोप लगाया। इसके साथ ही कार्रवाई की मांग भी की है। वहीं साध्वी के Tweet के बाद Airlines की ओर से रिप्लाई किया गया और कहा गया कि शिकायत को टीम के साथ शेयर किया जा रहा है, मामले की जांच की जाएगी। पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ को राज्यसभा प्रत्याशी न बनाए जाने को लेकर आरोप प्रत्यारोप जारी है। bjp विधायक आशीष शर्मा ने कहा कि कांग्रेस का आलाकमान कमलनाथ से किनारा कर रहा है और एमपी कांग्रेस में अब कमलनाथ युग का समापन हो गया है। कमलनाथ को पहले प्रदेश अध्यक्ष के पद से हटाया गया और अब उन्हें राज्यसभा भी नहीं भेजा जा रहा। वहीं bjp के आरोप पर कांग्रेस के विधायक रामनिवास रावत ने पलटवार किया।
लगता है मध्य प्रदेश कांग्रेस से कमलनाथ युग का समापन हो चुका है और इसलिए कांग्रेस ने उनके नाम पर विचार नहीं किया होगा। पहले ही उनके हाथ से प्रदेश अध्यक्ष की कमान ली जा चुकी है।
की कोई बात नहीं है, कमलनाथ जी के ही प्रस्ताव पर उनको राज्यसभा टिकट मिला है।
बात अमरकंटक की, जहां सीएम डॉक्टर मोहन यादव पहुंचे। यहां सीएम ने मां नर्मदा की पूजा की। नर्मदा जयंती के कार्यक्रम में भी शामिल होने का सीएम का आज का कार्यक्रम है। तो मां नर्मदा की जयंती के मौके पर यहां नर्मदा की पूजा अर्चना में शामिल हुए मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव अमरकंटक पहुंचे और यहां विधिवत तरीके से उन्होंने पूजा अर्चना की। इसके अलावा जो अन्य कार्यक्रम हैं उनमें भी शिरकत करेंगे मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव। तस्वीरें आप देख रहे हैं जहां सीएम ने मां नर्मदा की विधिवत तरीके से पूजा अर्चना की।
नर्मदा जयंती के अवसर पर पूरे प्रदेशवासियों को, देशवासियों को मेरी अपनी ओर से बहुत बहुत बधाई, हार्दिक बधाई। मां नर्मदे पूरे प्रदेश और देश पे यही कृपा बरसाए। हम सब जानते हैं कि नर्मदा माता जी तो एक तरह से मध्य प्रदेश और गुजरात की जीवनदायिनी, नर्मदा जी के कारण से ही ये पूरा क्षेत्र और खास करके मध्य प्रदेश का वर्तमान का विकास का जो ग्राफ बढ़ा है उसमें सबसे बड़ा योगदान मां नर्मदा का है। मालवा तक नर्मदा जी के कारण से आज पुनः हरा भरा हो रहा है। मेरी अपनी ओर से आज अमरकंटक में मैं यहाँ स्नान के और दर्शन के और खास करके दर्शनार्थियों के दर्शन करने आया था, माता जी के दर्शन करने आया। पूजा अभिषेक के बाद आनंद लिया। परमात्मा करे माँ नर्मदा की कृपा ऐसी बनी रहे और माँ नर्मदा जी सदैव मुस्कुराती रहे और हम सबके जीवन में मंगल करती रहे।
MP bjp अध्यक्ष वीडी शर्मा ने लोकसभा चुनाव में टिकट वितरण पर बयान दिया। भोपाल में कहा कि केंद्रीय नेतृत्व उम्मीदवारों का फैसला करेगा। टिकट वितरण को लेकर दिल्ली हाईकमान तय करेगा। कौन कहां से चुनाव लड़ेगा ये केंद्रीय नेतृत्व तय करेगा। टिकट वितरण में क्या फिर चौंकाने वाले नाम होंगे, इस सवाल पर वीडी शर्मा ने कहा कि कुछ भी हो सकता है।
प्रमुख कार्यकर्ताओं को इस राष्ट्रीय अधिवेशन में संबोधित करेंगे और साथ ही समापन सत्र होगा राष्ट्रीय अधिवेशन का। तो देश के यशस्वी प्रधानमंत्री, दुनिया के सर्वाधिक लोकप्रिय नेता, भारत के प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी राष्ट्रीय अधिवेशन के समापन को संबोधित करेंगे। राष्ट्रीय अधिवेशन का पंजीकरण कल दोपहर से 17 फरवरी से 11 बजे से शुरू होगा। 3 बजे उद्घाटन सत्र होगा। राष्ट्रीय अधिवेशन 18 फरवरी 2024 को दोपहर 2 बजे तक माननीय प्रधानमंत्री जी के समापन संबोधन के साथ समाप्त होगा।
एक बार फिर पन्ना राज परिवार का विवाद थाने पहुंच गया है। राजमाता जीतेश्वरी ने ननद कृष्णा कुमारी से अपनी जान का खतरा बताया है। नौकरों को हत्या के लिए कमरे में भेजने का आरोप लगाया। राजमाता ने पन्ना थाने में लिखित में शिकायत दी है। राजकुमारी कृष्णा ने राजमाता के इस बयान को झूठा बताया है। पन्ना कोतवाली पुलिस मामले की शिकायत कर रही है।
अचानक लगभग 11:30 के आसपास मेरे जो दरवाजे हैं उनको बड़बड़ाने की आवाज़ आई, जैसे कोई बैंग कर रहा है बहुत ज़ोर ज़ोर से, और आवाज़ें दे रहे थे कि बाहर आओ बाहर आओ। तो मैंने जाके पूछा कि भाई कौन है, तो वो कहने लगे कि हम अगर आप कृष्णा कुमारी से पंगा लेंगे तो हम आपको छोड़ेंगे नहीं, जान से मार डालेंगे। फिर हमने पुलिस में कंप्लेन दी है। <laughs> वैसे तो अधिकांश मामले में पुलिस बगैर जांच के ही एफआईआर कर देती है, कम से कम हमारे मामले में जांच करके एफआईआर कर दें, यही हमारी मांग है।
मध्य प्रदेश युवा कांग्रेस के अध्यक्ष और विधायक विक्रांत भूरिया ने सरकार पर बड़ा आरोप लगाया। कहा कि बिना जानकारी दिए देर रात उन्हें जेल से छोड़ दिया गया। मना करने के बावजूद देर रात को जबरन बाहर निकाल दिया गया। मेरे परिवार को भी इसकी सूचना नहीं दी गई। ऐसे में मुझ पर रात में कोई भी हमला हो सकता था। इसके साथ ही उन्होंने पटवारी भर्ती परीक्षा को क्लीन चिट देने पर भी सवाल उठाए और इसकी सीबीआई से जांच करवाने की मांग की है।